क्रंट अफेर किस्च नमबर एक 2018 का पुर्ष होकी विसलकप का खिताब किसने जीता यह है खिताब बैल्जियम ने जीता है बैल्जियम ने निदरलेंड को तीन दो से हरातर जीता है और यह है विसलकप कलिंगा स्टेडियम बोनेश वर उडिसा में आईजित हुआ था जो की 28 नमबर से 16 दिसंबर 2018 तक चला था अब यहाँ पर दो बाते और इंपोटेंट देख लिते हम की उडिसा के परत्मान सीयम कोन है नवीन पतनायक उडिसा के गवर्नर कोन है प्रोफेसर गनेशी लाल और उडिसा की कैपिटल क्या है बोनेश वर क्यस्टिन नमबर दो मिस यूनिवर्स 2018 का किताब किस ने जीता फिलिपिन्स की केट्रियोना ग्रे ने मिस यूनिवर्स 2018 का किताब जीता है इस प्रतियोगिता में दूजरे नमबर पर थी दक्षन अफ्रिका की तमारीन ग्रीन और थार्ड वेनेजोला की स्टेपनी गुतिरेज यह प्रतियोगिता थाइलेंड में आईजित की गई थी और भारत की तरफ से इस प्रतियोगिता में इस्सा लिया था नेहा चूड़ा समाने जो की भारत की तरफ से थी और अंतिम बीज में भी जगह नहीं बना पाई क्यस्टन नमबर तीन हाली में किस केंद्रिय मंतराले ने एको निवास सहीता दोज़ अनठारा को लोंच किया है केंद्रिय उर्जा मंतराले ने इसे लोंच किया है जिसका उदिस्टन नमबर चयार ग्यानपीट पुर्षकार 2018 किसे परदाम किया गया ग्यानपीट पुर्षकार 2018 अंगरेजी लेखक अमिताव भोस को परदाम किया गया अमिताव भोस पहले अंगरेजी लेखक बने है जिने यह पुर्षकार मिला है अमिताव गोष को 2007 में पदन स्री से भी समानित किया गया था और इन्हें साहित अकादमी अवार्ड भी मिला हुआ है इस पुर्षकार की स्थापना 1961 में की गई थी और इस पुर्षकार के विजेता को नगत, रासी, परस्थी, पत्तर, देवी, सरस्वती की कास्य परतिमा परदान की जाती है मिस इंडिया वर्लड वाइड 2018 का खिताब किस ने जीता यह है किताब स्री सेनी ने जीता है जो की भारतिय अमेरीकी है इस परतियोगिता का आयुजन अमेरिका की न्यूजर्सी में हुआ था विज़व का पहला तैरता हुआ परमानु उर्जा प्लांट किस देश में क्रियासील हुआ रूस में 11 दिसंबर 2018 को अकेडमिक लोमो नोसेव परमानु उर्जा सिनेंतर को क्रियासील किया गया जो की विशव का पहला तैरता हुआ परमानु उर्जा प्लांट है रूस के रास्टपती वलादी मीर कुतीन है रूस की राज़दानी मास्को और रूस की मुद्रा है रसियन रुबेल युश्च नमबर साथ 1971 के युद की समर्थी में विजय दिवस कब मनाया जाता है अंस्वर 16 दिसंबर 1971 के इज़द में सहीद वीर सैनिको के सम्मान में नई दिल्ली में इंडिया गेट के पास अमर जवान जोती का निर्मान कराया गया था जिसका उद्गाटन 27 जनवरी 1922 को परधान मंत्री इंद्रा गांधी के दवारत किया गया था एक और इंपोटेंट बंगला देश का निर्मान भी 16 दिसंबर 1971 को भुआ था और बंगला देश इसी दिन एक नया देश बना था जो कि पाकिस्तान से अलग होकर बना था किस्चन नमबर आठ हाली में किस भारते खिलाड़ी को मिथाईल लीमा की उपादी दी गई मैरी कौम को यह उपादी दी गई जो कि मनीपूर सरकार के दोवारा दी गई है मिथाईल लीमा का अर्थ है स्रेष्ट राणी क्योस्चन नमबर नाइन हाली में किसे 2018 के लिए स्रव स्रेष्ट महिला सांसद का पुर्षकार दिया गया कनी मोजी को यह परुसकार दिया गया जो कि दर्विड मुनेतर कडगम की सांसद है यह परुसकार उपरास्टेपती M1213 दिसारा किया गया क्योस्चन नमबर टैन कौन दोनों पैर गवाने के बाद नेपाल की ओर से मांट टैवरेस्ट पचटने वाले पहले व्यक्ति बने जिया बोयू जो कि चीन के हैं जो 8843 मीटर पर चड़ने वाले पहले व्यक्ति बन गए हैं दोनों पैर गवाने के बाद भी अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं डेली आपको इसी परकार की वीडियो देता रहूं जो आपके एक्जाम्स में आपकी मदद करेगी और इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा सेर कीजिए लाइक भी कीजिए ठैंक यू